सपने में हरी मर्च देखे तो हरी मर्च का देखना अगर आप किसी से बेउमीद हो चुके हैं आपकी उमीद या आपकी मनोकामना पूरी नहीं हो रही तो सबस मर्च को देखना आपकी उमीदों का पूरा हो जाना है अगर आप जॉबलेस हैं आप बेरोजगार हैं आपके पास कोई धंदा नहीं है तो सबस मर्च का देखना यानी हरी मर्च का देखना अच्छा बिसनस या अच्छी जॉब का मिलना भी होता है अगर आप दुश्मनों की वज़ा से परेशान हैं आपको कोई टेंशन है तो इसका मतलब है कि आने वाले समय पर आपको दुश्मनों से निजात मिलेगी अगर कोई विकती सपने के अंदर हरी मर्च देखता है तो इसका मतलब आपकी सफलता से आपके दुश्मनों का जलना, हसद करना, जैलस होना भी होता है सपने के अंदर हरी मर्च का देखना, आप से जलने वालों को मर्चें लगना भी होता है इसी तरह अगर कोई विकती सपने के अंदर देखे कि वो मर्चों के खेत में गया और उसने वहां से एक हरी मर्च तोड़ी है और आपकी वाइफ अगर प्रेगनट है तो इसका मतलब है कि बेटा पैदा होगा अगर कोई महिला सपने में देखती है कि वो मर्चों के खेत में गई और उसने एक मर्च तोड़ी है इसका मतलब है कि शादी के बाद एक बेटा पैदा होगा दो मर्च का तोड़ना दो बेटे तीन मर्च का तोड़ना तीन बेटे और तीन मर्चों से ज्यादा तोड़ने का मतलब बेहतरीन, खुशगवार, बहुत सफल, सुन्दर, मेटल लाइफ का बिताना होता है अगर कोई वेक्ती सपने के अंदर देखता है कि उसने बहुत सारी मर्चें अपने घर में लेकर आया है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला एक अच्छी और सुन्दर लाइफ बिताएगा लेकर अगर वो मर्चें खराब थी, घंदी थी तो फिर इसका मतलब तकलीफ, परेशानी और टेंशन होता है मैं आशा करता हूँ कि आपका सपना आपके लिए अच्छी व्याख्या बने अनुमती चाहेंगे, फिर मिलेंगे किसी नए सपने की व्याख्या के साथ